दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपने CSC के माध्यम से रेलवे टिकट की agent id ली है और उससे अगर आप रेलवे टिकट की बुकिंग करते हैं तो कई लोगों के ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि वो कहते हैं कि उनकी जो टिकट होती है वो जब भी बुकिंग करते हैं तो उनकी टिकट फंस जाती है। आज मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूं कि जिसके माध्यम से जब भी आप रेलवे टिकट की बुकिंग करेंगे अपने डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से, तो यहाँ पर आपकी जो टिकट होगी वो यहाँ पर फंसने के जो चांसेस होते हैं बहुत ही कम हो जाएंगे। तो ऐसे कई सारे टिप्स आज मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए आज सीखते हैं कि आप किस तरीके से डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से रेलवे टिकट की बुकिंग कर सकते हैं। दोस्तों, जब भी हम गूगल क्रोम से कोई भी रेलवे टिकट बुकिंग करते हैं तो उसमें मोस्टली चांसेस होते हैं कि हमारी टिकट जो होती है वो फंस जाती है। तो मैं आपको सजेशन देना चाहूँगा कि आप जब भी कोई टिकट बुक करें तो अपने मोजिला फायरफॉक्स का यहाँ पर इस्तेमाल करें। आपको मोजिला फायरफॉक्स पर यहाँ पर आ जाना है और इसके बाद आपको सबसे पहले इसकी जो भी हिस्ट्री है उसको क्लियर कर लेना है। और इसके लिए आप यहाँ पर कॉर्नर पर देखेंगे आपको थ्री डॉट दिखाई देगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हिस्ट्री पर क्लिक करना है। हिस्ट्री पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा क्लियर रिसेंट हिस्ट्री का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आएगा क्लियर ऑल हिस्ट्री का, और यहाँ पर एवरीथिंग को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप क्लियर नाउ पे क्लिक कर दीजिए। अब इससे होगा क्या कि जो भी आपकी कुकीज़ होंगी या जो भी आपकी हिस्ट्री होगी वो सब कुछ बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। और उसके बाद जब आप टिकट बुकिंग करेंगे तो आपके जो टिकट फंसने के चांसेस होते हैं वो यहाँ पर काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन करना है। तो हम यहाँ पर अपना डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर हम अपनी आईडी डाल करके और पासवर्ड डाल करके इसे लॉगिन कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे सामने डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको सर्च वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है IRCTC। जैसे आप यहाँ पर IRCTC टाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा IRCTC railway ticket booking। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने csc safar dot in की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको इस ऐड को कट कर लेना है और उसके बाद आप देख सकते हैं आपके राइट हैंड साइड में लॉगिन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं हम csc safar dot in पर लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ से आपको आना है अवर सर्विसेज पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है ट्रेन। ट्रेन के बाद आपको यहाँ पर बुकिंग पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर बुकिंग पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने फिर से एक ऐड आएगा, इसको यहाँ से आप कैंसिल कर दीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने लिखा हुआ आ जाएगा welcome to CSC railway booking. और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रॉम और टू का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, कहाँ से कहाँ तक की आपको टिकट करनी है वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे आजमगढ़। आजमगढ़ लिखने के बाद हमें चाहिए दिल्ली के लिए, यानी आजमगढ़ से हम दिल्ली की टिकट बुक करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम चाहे तो दिल्ली का कोड भी डाल सकते हैं लाइक DLI, और उसके बाद यहाँ पर आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपको किसी स्टेशन का कोड नहीं पता तो आपको सीधे यहाँ से गूगल पर जाना है और गूगल पर जाने के बाद आपको जिस स्टेशन का आपको रेलवे कोड पता करना है उसके लिए आप यहाँ पर स्टेशन का नाम टाइप कर देंगे। जैसे मान लीजिए हमें आजमगढ़ का पता करना है तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे आजमगढ़ रेलवे स्टेशन।
कोड और एंटर जैसे हम प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर इसका कोड आ गया और यहाँ पर CSC Safar में आपको दिखा सकता हूँ, यहाँ पर इसका कोड आपको दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पर दिल्ली लेते हुए डेट को सेलेक्ट करेंगे। डेट वाले कैलेंडर पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाएगा और हमें जिस डेट की यहाँ पर बुकिंग करनी है उस डेट को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो हमें यहाँ पर मई की डेट की बुकिंग करनी है तो हम यहाँ पर सात तारीख को सेलेक्ट करते हुए क्लास की तरफ आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारे क्लासेस आपको दिखाई देंगे। आपको किस क्लास में बुकिंग करनी है उस क्लास को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर सजेशन दूंगा कि आपको ऑल क्लासेस यहाँ पर रखते हुए ट्रेन सर्च पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल लेडीज तत्काल का भी आपको ऑप्शन दिखाई देता है। तो हम यहाँ पर जनरल को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर फाइंड ट्रेन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर फाइंड ट्रेन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने CSC Safar का डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से ओपन होगा और इसमें आपके सामने ट्रेन दिखाई देंगी। जैसे आप देख सकते हैं हमारे सामने एक ट्रेन आ रही है जो कि मऊ अवंत एक्सप्रेस है। इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे तो वहां पर एक और ट्रेन दिखाई दे रही है गरीब नवाज एक्सप्रेस और इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे कैफियत एक्सप्रेस। लेकिन हमें जो बुकिंग करनी है वो कैफियत एक्सप्रेसवे की करनी है, तो हम यहाँ पर कैफियत एक्सप्रेसवे पर जाएंगे और यहाँ पर हमें जो बुकिंग करनी है वो हमें करनी है एसी थर्ड टायर की। तो यहाँ पर हमें एसी थर्ड टायर पर एक बार क्लिक कर देना है। तो ये कुछ सर्चिंग में टाइम लेगा और आपके सामने जितनी भी सीट्स अवेलेबल होंगी उन्हें ये रिप्रेजेंट कर देगा। तो आप देख सकते हैं सात मई यानी ट्यूसडे पड़ रहा है, उसकी जो फेयर है ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है और अवेलेबल सीट्स आपको दिखाई दे रहा है एटी टू यानी बयासी सीट्स अभी इसमें अवेलेबल है जो कि आप इसमें बुकिंग कर सकते हैं। अगर आप स्लीपर क्लास में बुकिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में आपको स्लीपर भी दिखाई दे रहा है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्लीपर क्लास की बुकिंग स्टेटस आपको दिखाई देगा। इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पर वेटिंग लिस्ट है काफ़ी ज़्यादा, तो इसलिए हम यहाँ पर एसी थर्ड टायर में बुकिंग करने वाले हैं। तो वापस से हम अपने एसी थर्ड टायर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको बुक नाउ ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर बुक नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको अपने पैसेंजर का मोबाइल नंबर टाइप करना होगा। आप चाहे तो यहाँ से मास्टर लिस्ट में भी इसे सेव करके रख सकते हैं। जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने पैसेंजर का मोबाइल नंबर टाइप करना है। तो मैं फटाफट यहाँ पर एक मोबाइल नंबर फिल कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक नंबर टाइप कर दिया है और नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिलेक्ट नंबर ऑफ पैसेंजर्स। तो यहाँ पर क्लिक करके हम दो लोगों की टिकट बुक करने वाले हैं। तो यहाँ पर दो पैसेंजर को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर पैसेंजर का नाम टाइप करेंगे। तो फटाफट हम यहाँ पर डिटेल्स फिल कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एज फिल कर देनी है और यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बर्थ प्रेफरेंस का। तो यहाँ पर मैं लोअर बर्थ को सेलेक्ट करने वाला हूँ। आप अपनी सुविधा अनुसार जिस भी बर्थ को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस बर्थ को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर लोअर बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। उसके जस्ट नीचे यहाँ पर आप देखेंगे पैसेंजर टू का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको अपने दूसरे पैसेंजर का नाम फिल करना है। तो पैसेंजर का नाम टाइप करने के बाद यहाँ से आपको एज डाल देनी है। एज फिल करने के बाद यहाँ से जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं फीमेल को सेलेक्ट करूंगा। इसके बाद कंट्री बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेलेक्ट रहेंगी।
यहाँ पर बर्थ प्रेफरेंस में हम यहाँ पर भी लोअर बर्थ को ही सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बोर्डिंग स्टेशन का। अगर आप यहाँ पर स्टेशन चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चेंज बोर्डिंग स्टेशन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर सेलेक्ट स्टेशन का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से अगर आप कोई स्टेशन चेंज करना चाहते हैं आजमगढ़ के अलावा तो यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं करने वाले हैं। हम यहाँ से नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन और मिलेगा जीएसटी डिटेल ऑप्शनल का। तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर या कंपनी का कोई पिन कोड नंबर वगैरह है तो यहाँ से आप फिल कर सकते हैं। तो हम किसी कंपनी के लिए इसको बुक नहीं कर रहे हैं तो इस ऑप्शन को हम यहाँ से छोड़ देंगे। कि नीचे की तरफ आप आएंगे तो आपको देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा अदर प्रेफरेंस का। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर पहला ऑप्शन दिखाई देता है कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन का। यानी मान लीजिए आपने अपनी टिकट को स्लीपर क्लास में बुक किया है और अगर एसी के फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास या थर्ड टायर एसी में कोई भी टिकट खाली होती है तो वह ऑटोमेटिकली आपकी टिकट को अपग्रेड कर देता है और आपकी बुकिंग फर्स्ट एसी या सेकंड एसी या थर्ड टायर एसी में ऑटोमेटिक अपग्रेड कर देता है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस और दिखाई देते हैं जिसके अंदर आप अपने हिसाब से रिजर्वेशन चॉइस को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा book only if confirm berth are allowed. तो दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन पर टिक कर देते हैं तो इसका मतलब ये है कि अगर आपकी सीट यहाँ पर कंफर्म होगी तभी आपकी सीट बुक होगी, अदरवाइज बुक नहीं होगी। यानी कि अगर आप सीट बुकिंग करते हैं और आपकी आरएसी बुकिंग होती है तो यहाँ पर आपकी आरएसी बुकिंग भी नहीं होगी, क्योंकि आरएसी जो होता है वो कंफर्म बुकिंग के अंदर नहीं आता। यहाँ पर आपका पैसा कट जाएगा और चार वर्किंग डेज के अंदर आपका पैसा यहाँ पर वापस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों हम दोनों ही ऑप्शन को यहाँ पर छोड़ते हुए नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है do you want to take travel insurance rupees zero point three five person, यानी जीरो पॉइंट पैंतीस पैसे के हिसाब से आप यहाँ पर ट्रेवल इंश्योरेंस करवा सकते हैं। उसकी टर्म्स एंड कंडीशन आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इंश्योरेंस को यहाँ पर येस रहने देंगे और उसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू बुकिंग पर क्लिक करना है। और कंटिन्यू बुकिंग पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है do you want to book a ticket in the same coach, तो इसे हम यहाँ पर येस करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पर हमारा जो टोटल अमाउंट आ रहा है वो चौबीस सौ साठ पॉइंट जीरो सिक्स पैसा आ रहा है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर व्यू कैंसिलेशन पॉलिसी है, इस पर आप क्लिक करके अपनी कैंसिलेशन पॉलिसी को यहाँ पर रीड कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका टोटल फेयर और समरी आपको टोटल दिखाई दे रहा है। तो इसके बाद यहाँ पर पे नाउ पर आपको क्लिक करना है। पे नाउ पर क्लिक करने से पहले मैं पेमेंट कैसे ऐड किया जाता है आपके CSC पोर्टल पर, मैं वो भी आपको इसमें बता देना चाहूँगा। तो इसके लिए हम वापस से अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर आएंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं आपको वॉलेट में जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐड मनी का। ऐड मनी पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको प्रेफर करूंगा यहाँ आपको H D F C P G को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको अपना अमाउंट फिल करना। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं पच्चीस सौ रुपये।
तो दोस्तों एक बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आपके वॉलेट के अंदर सौ रुपये एक्स्ट्रा होना चाहिए, यानी कि जितने की भी आप टिकट बुक कर रहे हैं उसके हिसाब से सौ रुपये आपके पास एक्स्ट्रा होना चाहिए। अगर आपके पास सौ रुपये एक्स्ट्रा नहीं है आपके वॉलेट में तो आपकी टिकट बुकिंग नहीं होगी। तो यानी कि अगर मान लीजिए हमारे जो टिकट का प्राइस है वो चौबीस सौ साठ रुपये है, तो हम यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये डाल रहे हैं, हमारे वॉलेट में ऑलरेडी डेढ़ सौ रुपये पहले से ही पड़े हुए हैं, तो इसलिए हम हमेशा सौ रुपये एक्स्ट्रा अमाउंट रखेंगे इसके अंदर। इसके नीचे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लेते हैं। मोबाइल नंबर को टाइप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड मनी टू वॉलेट का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर मनी ऐड करने का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन है जिसकी मदद से आप इसके अंदर पैसे ऐड कर सकते हैं। आप यूपीआई के थ्रू भी ऐड कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू भी ऐड कर सकते हैं, डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी आप इसमें पैसा ऐड कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड के माध्यम से पैसा ऐड करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ चार्जेस एक्स्ट्रा पे करने पड़ सकते हैं। तो हम यहाँ पर यूपीआई के थ्रू पैसा ऐड करने वाले हैं, तो यूपीआई को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर हम अपनी यूपीआई आईडी डालेंगे। तो दोस्तों यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ पर हमें मेक पेमेंट्स पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको अपना फोन पे अकाउंट खोल लेना है। फोन पे को जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। पे ऑप्शन पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा पे का। तो पे वाले ऑप्शन पर आपको वापस से क्लिक कर देना है। पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना पिन डाल देना है और उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी पेमेंट सक्सेस होने के बाद के बाद आप देख सकते हैं आपके वॉलेट में यहाँ पर पैसा ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं टॉपअप यहाँ पर सक्सेसफुल आपके सामने दिखाई दे गया है, यानी आपके वॉलेट में पैसा यहाँ पर क्रेडिट कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने सक्सेसफुल का यहाँ पर मैसेज आपको दिखाई दे जाएगा। मैं एक बार फिर से वॉलेट में यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। वॉलेट लेजर पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर क्रेडिट का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप वॉलेट समरी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके अकाउंट में टोटल कितना पैसा है वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो वॉलेट में है छब्बीस सौ छप्पन रुपये प्लस चौहत्तर पैसे हैं, तो हम यहाँ पर आसानी से इसकी बुकिंग कर सकते हैं। अब हम चले जाते हैं वापस से अपने CSC पोर्टल पर और यहाँ पर आपको पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाई देगा आपका सेल अमाउंट जो कि तेईस सौ छियानवे पॉइंट तीस पैसा है और यहाँ पर आपका वॉलेट अमाउंट जो आपको दिखाई दे रहा है वो चौबीस सौ अट्ठाईस पॉइंट छः पैसा, यानी आपके वॉलेट से जो अमाउंट डिडक्ट होने वाला है वो अमाउंट आपका चौबीस सौ अट्ठाईस पॉइंट जीरो सिक्स पैसा है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना पासवर्ड फिल करना है, तो हम यहाँ पर फटाफट अपना पासवर्ड डाल लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सिक्स डिजिट का पिन डालना है, यानी वॉलेट पिन आपको यहाँ पर फिल करना है।
वॉलेट पिन फिल करने के बाद जैसे यहाँ पर पे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके वॉलेट में से उतना पैसा यहाँ से डिडक्ट कर दिया जाएगा, यानी उतना पैसा यहाँ से आपका कट कर लिया जाएगा। और इसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ पर अपना एजेंट पासवर्ड फिल करना होगा। तो यहाँ पर हम अपना एजेंट पासवर्ड फिल कर लेते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं आपको नीचे की तरफ आपको अपना ओटीपी फिल करना होगा, जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। तो यहाँ पर हम अपना ओटीपी डाल लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो एक्सपायर आपका दिखाई दे रहा है वो टाइमिंग यहाँ पर चलती हुई दिखाई देगी और उसके बाद यहाँ पर आपकी टिकट यहाँ पर बुक होनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ समय लग सकता है, तो इस विंडो को ना तो आपको रिफ्रेश करना है और ना ही यहाँ से आपको बैक करना है, थोड़ा सा वेट करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपकी जो टिकट है वो यहाँ पर पूरी तरीके से कंफर्म बुकिंग हो चुकी है। इसके बाद आप देख सकते हैं आपके राइट हैंड साइड में यहाँ पर प्रिंट टिकट का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी यहाँ पर टिकट आपको दिखाई दे जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको यहाँ पर प्रिंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस प्रिंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। प्रिंट वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर तीन पेजेस आपको दिखाई देंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं आपका जो पहला वाला पेज होता है वही आपका ज़रूरी पेज होता है, तो हम उसी का केवल प्रिंट आउट निकालेंगे। यहाँ से आपको पेजेस को सिलेक्ट करते हुए कस्टम को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आप वन टाइप करेंगे तो आपका जो पहला वाला पेज है केवल उसी का प्रिंट आउट आएगा, बाकी के सभी प्रिंट आउट नहीं आएंगे। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं आपका डेस्टिनेशन के अंदर आपको आपका प्रिंटर दिखाई देगा। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो टिकट होगी वो यहाँ पर प्रिंट कर दी जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से कोई भी रेलवे टिकट बुकिंग कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।